MadhyaPradesh में सीधी मामले को लेकर घमासान मचा हुआ है। चुनावी मौसम है, लिहाजा हर समाज को साधना भी जरूरी है। दशमत के साथ जो हुआ उसे लेकर खुद मुख्यमंत्री shivraj chouhan ने दशमत के पैर धोकर माफी मांगी। इस तस्वीर के साथ सीएम ने आदिवासी समाज को ये संदेश देने की कोशिश की कि BJP आदिवासियों की चरण वंदना करती है। इस तरह से आदिवासियों को तो साधा गया, लेकिन दूसरी तरफ Pravesh Shukla के घर पर Bulldozer भी चलाया गया। इससे ब्राह्मण समाज नाराज हो गया है। अखिल भारतीय ब्राह्मण के प्रदेश अध्यक्ष पुष्पेंद्र मिश्रा ने कहा कि जो हुआ वो गलत हुआ। Pravesh Shukla को सजा मिल रही है, मगर घर नहीं तोड़ना चाहिए था। इससे हमारा समाज नाराज है, ये गलत हुआ। हम उनका घर बनवाएंगे। अब तक 10 लाख रुपए इकट्ठे हो चुके हैं।
जिस दिन वहाँ घटना घटित हुई थी उसके दूसरे दिन जब हमें पता चला कि उनका मकान तोड़ दिया गया है और वो बेचारे सारे पूरा परिवार बेघर हो गया है, तो सुबह सुबह हमने उसको फॉलो किया। वहाँ के जिलाध्यक्ष राकेश दुबे जी को हमने भेजा, वहाँ कार्यकारिणी के लोग गए, वहाँ जब देखा और जब जानकारी मिली तो हमने एक लेटर सोशल मीडिया पे डाला कि चूंकि यह गलत हुआ है और परिवार के साथ ऐसा अन्याय नहीं होना चाहिए और अब परिवार की हमको मदद करनी है, सहयोग करना है।
ऐसा पहली बार नहीं हुआ है जब किसी के घर पर Bulldozer चला हो, किसी आरोपी के घर पर। हमने देखा है अलग अलग जगह चलते रहे हैं।
बिल्कुल, बहुत सही आपने प्रश्न किया है और मैं TV9 Bharat के माध्यम से पूरे देश में मैं पूरे देश के जो ब्राह्मण समाज है और अन्य समाज हैं उनको मैं कहना चाहूंगा कि ये पहली बार नहीं चला है, लेकिन मैं ये भी कहना चाहूंगा कि दूसरे की संपत्ति, चाचा की, बाबा की, दादी की संपत्ति को तोड़ने का कौन सा न्याय है, कौन सा ऐसा नियम बना दिया है? तो शिवराज जी दूसरों की संपत्ति को क्यों तोड़ रहे हैं? जो आरोपी है उसकी संपत्ति को आप नेस्तनाबूद कर दीजिए, जो कहना है जो कर रहे हैं आप वो करिए, लेकिन परिवार की संपत्ति को आप कैसे तोड़ सकते हो?
क्या ब्राह्मण समाज ये जो प्रकृत्य हुआ है Pravesh Shukla के घर तोड़ने को लेकर, इससे नाराज है प्रदेश में?
निश्चित तौर पर आपको देखने में भी आ रहा होगा पूरा जो सिनेरियो है वो पूरा चेंज हो गया है। 10 दिन के अंदर अंदर भारतीय जनता पार्टी से ब्राह्मण समाज पूरा नाराज हो चुका है।
क्या चुनाव में भी असर दिखेगा, क्योंकि 3-4 महीने बाद चुनाव होना है madhya pradesh में?
निश्चित तौर पर जो ब्राह्मण हित की बात करेगा वही देश में राज करेगा, यह स्लोगन है और यह फिक्स है। मैं बता दूं आपको, ब्राह्मण बहुत नाराज है और वो मैं बार बार ये कहना चाह रहा हूं, एक दिन की बात नहीं है, जो लगातार लगातार ब्राह्मण समाज पर जो घटनाएं घटित हो रही हैं, तब सरकार कहां जाती है? उनको चेतना नहीं चाहिए क्या? उनको तो चेतना चाहिए ना भाई। आप राजा हो तो राजा के लिए तो प्रजा समान दृष्टि से देखनी पड़ती है ना, कि ऐसा थोड़ी नहीं कि किसी को डांट रहे हो किसी को बांट रहे हो, ऐसा तो नहीं होगा ना।
इस मामले पर हमने कुछ ब्राह्मण समाज के लोगों से बात की। उनका कहना है कि इसका असर चुनाव में जरूर दिखेगा।
कोई अगर अपराध करता है, उसका अपराध उसका व्यक्तिगत है, इसलिए उसको सजा दी जा सकती है, लेकिन उसके अपराधी होने पर उसके माँ बाप, उसके परिवार को सजा देना ये तो पूर्णतः गलत है।
जैसे अगर आप Pravesh Shukla की बात करेंगे, उसने अपराध किया है तो उसे दंडित करना चाहिए और कड़ा से कड़ा दंड देना चाहिए कि समाज में फिर कोई ऐसा कृत्य ना करे। मगर जहां आप देख रहे हैं कि किसी के माँ बाप अगर अपने बच्चे को संस्कार देते हैं तो कभी वो ये नहीं सोचते कि बच्चा गलत रास्ते पे जाए। अगर बच्चा गलत रास्ते पे चला गया तो उनका कोई दोष तो उनका तो नहीं है, तो उनका घर तोड़ा गया है, वो तो Pravesh Shukla के नाम पे भी नहीं है, फिर भी घर तोड़ा गया। कार्रवाई ना तो उसका कोई आपका कोई कानून है ना कुछ जबरदस्ती की कार्रवाई की गई है। तो हम तो इसकी
तो पूरे ब्राह्मण समाज में नाराजगी है इस बात को लेकर,
बिल्कुल नाराजगी है। हम पूरे madhya pradesh में जो ब्राह्मण हैं वो 78 लाख ब्राह्मण हैं और डायरेक्टली जो 56 सीटें विधानसभा सीटें हैं उनमें डायरेक्टली जीत और हार डिसाइड करते हैं। तो अगर इस तरह के अमानवीय बिल्कुल बिल्कुल दिखेगा इसका।
चुनाव में भी असर दिखेगा इसका।
जानकारी के मुताबिक ब्राह्मण समाज madhya pradesh हाईकोर्ट में भी एक याचिका दायर करेगा। ब्राह्मण समाज का कहना है कि आरोपी के परिवार का घर वैध था और संगठन ये जानना चाहेगा कि आखिर किस नियम के तहत घर तोड़ा गया। इससे पहले आरोपी के पिता का एक बयान सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था। उन्होंने कहा था कि उनके बेटे के खिलाफ कानूनी कार्रवाई हो, लेकिन आखिर किस आधार पर उनके मकान पर Bulldozer चलाया गया। पिता रमाकांत शुक्ला ने कहा था कि madhya pradesh का कानून कहता है बरसात के सीजन में किसी भी तरह का अतिक्रमण नहीं तोड़ा जाएगा। उन्होंने कहा कि उनका परिवार बिना कोई गलती किए सजा भोग रहा है। बहरहाल ब्राह्मण समाज अब आर पार की लड़ाई पर उतर आया है। इसी साल पितृपक्ष में मुख्यमंत्री का पिंडदान करने की बात कह रहा है। सोमवार को अखिल भारतीय ब्राह्मण महासभा के 10 से ज्यादा पदाधिकारियों के साथ लोग कलेक्ट्रेट पहुंचे। इससे पहले विथिका भवन में 3 घंटे तक धरना दिया। ब्राह्मण समाज के लोग जैसे ही कलेक्ट्रेट पहुंचे, पुलिस कर्मियों ने गेट बंद कर दिए। जब काफी देर के बाद कलेक्टर साकेत मालवीय बाहर नहीं आए तो उन्होंने ज्ञापन नहीं देने का फैसला किया। इसके बाद गधे को कलेक्टर की संज्ञा देकर गेट पर चिपका दिया। बहरहाल अब ये मामला तूल पकड़ता नजर आ रहा है।